स्वागत है ब्रेक के बाद बढ़ेंगे खबर की ओर। Gumla जिले के बसिया थाना क्षेत्र स्थित संतोष कुमार मुंडा हत्याकांड का पुलिस ने खुलासा करते हुए तीन अपराधियों को गिरफ्तार किया है। पुलिस के मुताबिक जमीनी विवाद को लेकर इस हत्याकांड को अंजाम दिया गया था। बता दें कि बीते 30 अप्रैल को शौच के लिए खेत गए Santosh Munda की गोली मारकर हत्या कर दी गई थी। पुलिस के मुताबिक हत्याकांड को अंजाम देने के बाद अपराधी जिला से फरार हो गए थे। मृतक तोरपा विधायक कोचे मुंडा का रिश्तेदार लगता था।
दिनांक तीस चार दो हज़ार इक्कीस को बसिया थाना अंतर्गत देवड़ी चौक से कुछ दूर में एक Santosh Munda है, उसकी हत्या की गई थी गोली मार के। पुलिस अधीक्षक Gumla के द्वारा जो है ना एक एसआईटी टीम का गठन किया गया और कांड का उद्भेदन करते हुए तीन अभियुक्त दीपक मुंडा, गोलू और चुल्लू को गिरफ्तार किया गया। अनुसंधान क्रम में ये बात प्रकाश में आई कि पहले से ही दीपक मुंडा, गोलू और चुल्लू के बीच में वह Santosh Munda जो मृतक है, इनके बीच में ज़मीन का विवाद था, इनके बीच में पेट्रोल पंप वाले ज़मीन का विवाद था और अपना ढाबा का ज़मीन का विवाद था। इस ज़मीन विवाद के कारण जो है दीपक मुंडा रांची के एक शूटर को बसिया में चुल्लू के घर में आके योजना बनाया। योजना बनाने के बाद जो है ना ये कांड कारित किया है। 27 तारीख को जो है इन्होंने एक असफल प्रयास इनको मारने का किया था। उसके बाद 30 तारीख को उन्होंने रेकी करते हुए सुबह शौच के टाइम में घटना को अंजाम दिया। एक लाल रंग का बाइक इनके साथ था और ये लाल रंग के बाइक के साथ ये वापस रांची चले गए और चुल्लू जो है बसिया में।
Gumla जिला के बसिया थाना अंतर्गत रामडी गांव निवासी 40 वर्षीय शंकर सिंह ने अपने 13 वर्षीय बेटे प्रदीप सिंह ने अपने 13 वर्षीय बेटे प्रदीप सिंह की हत्या कर दी। हत्या के बाद शंकर ने खुद भी फांसी लगाकर अपनी जान दे दी। ग्रामीणों ने सुबह शंकर का शव एक पेड़ से लटका पाया। वहीं कुछ ही दूर पर उसके बेटे प्रदीप का शव भी पड़ा था। शंकर के पिता ने बताया कि वो 9 मई को दूसरी शादी करने वाला था।